कर था नुराग बदोरिया रुख जाए न आप मेरे तीन और महमान है रुख जाए मुस्कुरह रहे हैं अभी बहु बेटी का दर्द आपके कहां चला गया अब कर रहे हैं मेरे रुटी के लिए न आपको छोड़े हूँ इसलिए मैं आपके सामने आवाज आप मैं RJD के जो प्रवक्ता आमारे साथ जू रहे हैं उनका रूख करती हूँ सर एक बड़ा सवाल तो वहां बिहार में भी सीट शेरिंग को लेकर आ रहा है और ये कहा जा रहा है कॉंग्रिस सुबोजी अपनी सीटों पर अड़ी हुई है RJD ये चारी है कि वो सीटे जो चारी है उस पर RJD के प्रत्याशी जो विनेबल कैंडिडेट्स है वो लड़े ये स्तिती अभी भी आज की तारीक में बनी है मेरा सीधा सवाल है अगर आपस में आप लड़ेंगे तो फिर चुनाव कैसे जीते में है सुबोजी बहुत अच्छे से तालमेल हमारा कॉंगरेस के साथ है इसमें कोई दिक्कत नहीं है थोरी बहुत लेट हो रही है कल तक ये सारा फैनल हो जाएगा जहां तक बात रही आप कह रही है कि आगे का कैंडिडेट अभी तक आया नहीं है तो देखिए ये परकिरिया है और इस परकिरिया में हम लोग डिवेट डाइसेंट के साथ जो है डिसकसन कर रहे हैं और कल तक संभवता 24 गंटे के अंदर हमारा सारा चीज़ क्लियर हो जाएगा और हम लोग आपके सामने होंगे पहली बात दूसरी बात यह है कि जो एजेंडा सेट होना चाहिए था एलेक्षन दो हजार चौबिस का आम जनरल एलेक्षन का वह एजेंडा ही नहीं है पूरे भारत में ही ले लिए लगता ही नहीं है कि जो बोटर है वो डी मोटिवेटेड हो चुके है इसलिए है क्योंकि जो परहाई का एजेंडा हो दबाई का एजेंडा हो फार्मिंग का एजेंडा हो जॉब का एमप्लाइमेंट का एजेंडा हो इस एजेंडे पे कोई डीवेट डिसकसन नहीं हो रहा है किसी भी चौक चौराय पे नहीं हो रहा है एजेंडा इनका सिर्फ एक है कि सवर्ग और नौरकी जैसे अभी अलोग भाई बात कर रहे थे एक तरफ सवर्ग है एक तरफ नौरक है इसी तरीके का एजेंडा set करके ये एलेक्षन आना चाहते हैं लेकिन हम लोगों का एजेंडा डिवलप्मेंटल मोडल का एजंडा है जिस तरह से यसी परसाद यादव जी ने डिवलप्मेंटल मोडल को लेकर बिहार में आगे बहे हैं बिहार की महां जंता ने हमें समर्थन किया है और हमें पूरा विश्वास है कि अगर संविधान के निर्माताओं के मुल को जो छिन भ आपकी इजाज़त से एक बार मैं बाकी सबसे ओपनिंग रमार्क लेनूं फिर मैं आपके पास आंगी सतीजी वह जो आरजडी के प्रवक्ता बोल रहे हैं हमको लगता है कि जो चैलेंजर हो जाता चुनौती देने वाला होता है वो 24 महीने पहले अपनी पूरी तयारी खतम कर देता है यह तो एक सीट का एड़्यस्मेंट ट्रक नहीं कर पाये विद्धान सभा चुनाव हमको नहीं लगता है इनको लोक सभा से को लेना देना है मुझे तो ऐसा नहीं प्रतीत होता है यही चीज आपको कई जगह दिखेगी अध्रिश्च शक्तियां बहुत हावी है कोई एक जगह से दो दो आधमी आ जा रहा है फिर वापस चला जा रहा है वह भट जा रहा है मैंनी कहे रहा है कि बार्षुपा में भी पाँच अद्रिश्च रक्तिया, बहुत से काम होते ह् नीव पॉलिटिक्स में, कैसे चलता है आप समझ रहेंज ना, क्या होता है? आजकल दखेर्ऑ, लेदेन view-nguloक, डियुसाम nove, क्या इख, उसके आदार पर चीज़े होती है हम को बयान भी देते हैं तो हम भी सोच समझ के देते कि इसे आपका फाइदा कराना आपका गाटा कराना गिवन देग पर जला अजारा मामला तो यह बयान से लेकर के और इधर से छड़ पा छड़ पी जो चल रहा है तो इसे तो जादा साथ है पहले फेज काप चुणाब पराज ले रही है अभी बैसल already hence का अभी क्लरएटी है क्में प्रौट क Wear the छूनावद लास्थान में भी आप पहले फेज में जैसा मैंने देखा है मद्यप्रदेश में पूरा तमील नाटू है तो यह जो判 या हम ग्र वहारती ग्षब तो पूरा सा जगह दोगे ना तो पूरा जगह कभजा कर लेंगा यह तो आपको लड़ने भी नहीं देंगे और लड़ने को आपको लड़ाते रहें अनुराग बदोरिया तीस सेकेंड और उसके बाद मैं आगे बढ़ रही हूँ वाजब खान का क्या हो देखे देखे भारती जनता पार्टी किस बात का एसास हो गया है कि जनता उंको वोट नहीं दे रही है तो उनके पास ख़वर नहीं है तो ख़वर क्या है देखे समाजवादी पार्टी से दो पहुंचें अरे भाईया वो आपको पता चल जाएगा अभी आदे घंटे में वो हमारी स्टेजी आप केसे जानेंगे रावपुर से तो अरे भाईया अपना बताओ ना आपकी यहां तो च्राव लड़ने सीमना कर देते हैं पहले हैं पो टिकिट नहीं चाहिए हम नहीं ल लगातार करते हैं इस पर चर्चा ही नहीं कोई करना चाहता है अब समराठ चोधरी जो बात कही है एक पिता पुत्री का रिस्ता इस्वरी रिस्ता होता है एक पुत्री को किस तरह से पिता पाल के बड़ा करता है आपने देखा हो पिता खुद पैदल चलता है अपनी बेट बोलेगी भी नहीं इसी तरह से दिलिग भोष क्या कह रहे हैं उन्हें पूरा बोलने का मुखा देदी आपको जबाब दूँ जबाब दूँ मैं आपका सवाल बिल्कुल जायज है जो यह हुआ कि शुब्कार मैता-फथा जी राश्राओत नुत्राथा जी शरॉत काम्बरन मेता कि देखिए जनता पाटी हार को देखते हुए अनर्गल ब्याने करती है जैसे जैसे कि अभी जो है सतीश के सिंग जी कह रहे थे कि इनके पास क्या है देखिए ब्यूटी लाइज इन डाइडल बीहोलडर अगर उनको पता ही नहीं चल रहा है कि हमारी एलाइंस मजबूती के स है चल रही है कुछ दिखते हैं वो सॉल्व हो जाएगी आप देखिए 402 टिकट का एनॉंस्मेट किया है भारतिये जनता पाटी ने 402 टिकट में 238 टिकट सिर्फ जो है उन लोगों को दिया है जो की समाज में मातर 10 परसेंट लोग है जो ओबी सी हो गया है स्टी हो गया य एक तो आप यह बता दिजये हमको कि यह तो जो है सी टोरल पॉलिटिक्स करते हैं यह पोट बढ़िया आपका मुद्दा है मैं करिया भाट बढ़िया मुद्दा है कि सेक्ट यह लोग कॉलेट कटे हैं मुसलमानों को एक को वोट नो ने नहीं दिया बना यह ना इसको सब्सक्राइब नजर आरे मेरी बात सुने मैं क्या कह रही हूं आपको आप लोग आपस में ही भिढ़ेंगे तो अजया लोग से कैसे लड़ेंगे एक बहुत सिंपल सा सब्सक्राइब बनाइए मुद्दा कि क्यों मुसल्मानों को बीजेपी जो है टिकेट नहीं दे रही है इसी बात को दोराया है उन्होंने जो महलाओं के ऊपर जो अनरगल बाते किया है सब्सक्राइब नहीं हो पाया क्यों आप लोग इसी आप लड़ाई में उचे हुआ हर्श्वर्दन क्रिपाठी जी सुभोच जी अब एक सकते हमारा मुद्धा डिवल्पोस कर दिया चेंज कभी कह रहे हैं यह कभी कह रहे हैं वह अभी कह रहे हैं कास्ट पॉलिटिक्स अ इस यह ऐसा लग रहा है कि मैं युनिवरसिटि में हूँ और आप लोग बड़े से क्लास्रूम में लेक्चर दे रहे हैं आप दोनों चुनाब नहीं लेड़ें आप लोग लेक्चर दे रहे हैं आपके बस टाइम है लेक्चर देने का अरे रण नीती पर बात कीजी ना बाट कही डेवलपमेंटल पॉलिटेक्स तो कास्ट पॉलिटिक्स बिल्कुल सही बात है बड़ा डेवलपमेंटल पॉलिटिक्स कर रही है आजए जी देखिए तो परिवार का कितना अच्छा डेवलपमेंट हो रहा है एक बेटी चपरा से लड़ेगी दूसरी बेटी बाट अच्छा डेवलपमेंटल पॉलिटिक्स बाकी बिहार में तो यादव नहीं नहीं ना यादव तो फेकी परिवार के लालू परिवार में उत्तर प्रदेश में सपा में भाटीजे को लडाना चाहते है रामपूर उसके लिए आजम खान तयार नहीं है इसलिए अखि अखिलिए मैदान चोड़के भाग रहे हैं किसी सीट पर लड़ने की ताकत नहीं बची है औरे और तो और महनपूरी से भी नहीं लड़ना चाहते हैं भाई तो इसमें हमारी कहां गलती है आप खुद इतने डिस ओर्गनाइज हो चुके हैं आपका मनोबल तूट चुका है जनता आपके साथ है नहीं जनता देख रही है भारत कैसे आगे बढ़ रहा है मुदी जी कैसे आगे ले जा रहा है उसमें बीच में आप लोग जूट मूट का इधर उधर कभी धरम कभी इसका टिका मुसलमानों को टिकटी दिया पता दिया आपने इनको तो लेक्चर दे मेरे गहल से 70 के ऊपर एक्स्ट्रा सीटे चाहिए अगर आपको उस बेंचमार्ग पर पहुंचना है तो कहां से आएंगी सीटे मैता आपको एसी जुड़वा दूँ मैं 70 सूपर कहां में आएंगे उपी में 62 हम 15 सीटे और बढ़ाएंगे उतर प्रदेश में बिहार में हम सेम के सेम रिपीट करेंगे बंगाल में हमारी कम से कम 12 सीटे और बढ़ेंगी हम 30 से 35 के बीच में बंगाल में तो 15-35 से हमारे साथ हर्षपर्दिन ट्रिपाटी जी भी बने हुए हैं और राश्ट्री लोक मंच की मादव आनन भी बने हुए हूं मादव आनन आप कुछ कहना चाह रहे थे और उसके बाद हर्षपर्दिन जी आपको रूप करें पूरा बिपक्ष कनफ्यूज है और कनफ्यूज ही नहीं एक फ्यूज बल्ब के तरह है जिस तरह फ्यूज बल्ब में कोई रोसनी नहीं होता है उसी तरह बिपक्ष में कहीं रोसनी दिखा ही नहीं पर रही है जंता में कहीं भी रोसनी नजर नहीं आ रही है उपोजिशन पा है और लगातार एलोग सेल्फ गोल कर रहे हैं एक तरफ आधर्णिये प्रधान मंत्री जी के साथ करें ना इनकी नीती है ना नियती है ना इनके पास नेता है और जनता इस बात को भली भाती समझ रही है कि देश हित में नरेंदर मोदी जी को तीसरी बार प्रधान मंत्री बनाना तै है और जनता इस बात को आशिरवाद के रूप में देने का काम करेगी जब चार जुन को रिजल्ट आएगा तो यह आपको भी पता चल जाएगा जी बताए रुपका जी कुछ का रही है आपकी सीट से अभी तक उम्मीदवार क्यों नहीं उसका एलान क्यों मेरे सीट से तो हम लोग जो NDA के घटक दल है हमारी नहीं पार्टी रास्टी ये लोकमुर्चा है उपिंद कुष्वाहा जी कारा कार्ट से चुनाब लड़ेंगे इसमें कोई दुगधा नहीं है एक सीट हम लोगों को गठवंधन के तरब से मिला है कि गठवंधन में जब की द्याग बावना है सुभोजी कुछ कहना चाहें लेकिन हर्षवर्दं रिपाटी जी हर्षवर्दं रिपाटी जी अनुराग बदोरिया लगातार आरोप लगा रहे हैं कि मीडिया को जो मुद्दा उठाना चीए उठाया नहीं जा रहा है अगर मीडिया वाकिई आप वही मुद्दा उठा रहे हैं यह बाकी जो सारे बयान बाजी करते हुए नर्गल बयान बाजी करते हुए बाद में आये ना कि मुद्दा बनता लेकिन शुरुवात किस ने की है क्या मीडिया पर आरोप लगा देने से चुनाव जीत लेगी विपक्ष किये तमाम एफिसेट वो जीडीपी का 1.2% रह गया है अब मैं नहीं जानता हूँ कि इस पर जो भी नेतागान लोग है इन में से कोई बात करने की इच्छा रखेंगे क्या जीडीपी का 1.2% यह रिकॉर्ड लो है मतलब अगर हम कहें कि चालू खाते का घाटा इतना बढ़िया हो गय झालू झालू झालू